डेली, वीकली और मंथली Rashifal के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो है 11 December 2022 संडे यानी कि रविवार के दैनिक Rashifal के बारे में। एक सामान्य विश्लेषण होता है, आपकी गाइडेंस के लिए Rashifal दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए Rashifal एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। हर राशि के साथ दिन का उपाय भी बताया जाता है। Rashifal पर हम अवश्य चलेंगे, लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर एक संक्षिप्त सी नज़र डाल लेते हैं। पंचांग की तरफ बढ़ने से पहले सभी से रिक्वेस्ट है, कमेंट बॉक्स में ओम सूर्याय नमः अवश्य लिख के जाइएगा। पंचांग इस तरह से है, तिथि रहेगी तृतीया, नक्षत्र पुनर्वसु, योग ब्रह्म करण विष्टि और वार रहेगा रविवार, कृष्ण पक्ष चल रहा है। सूर्य देवता सेवन फोर ए एम पे उदय होकर अस्त होंगे five twenty six P M पर। चंद्रमा मिथुन में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा उनका पुनर्वसु और सूर्य देवता वृश्चिक में रहेंगे, उनका नक्षत्र रहेगा ज्येष्ठा। कुछ विशेष मुहूर्तों की बात करते हैं। ब्रह्म मुहूर्त फाइव फिफ्टीन ए एम से सिक्स नाइन ए एम, अभिजीत मुहूर्त इलेवन फिफ्टी फोर ए एम से ट्वेल्व थर्टी सिक्स पी एम और अमृत काल फाइव फिफ्टी फाइव पी एम से सेवन फोर्टी टू पी एम। अशुभ मुहूर्त राहु काल फोर एट पी एम से फाइव ट्वेंटी सिक्स पी एम और गुलिक काल टू फिफ्टी वन पी एम से फोर एट पी एम। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि आपको घर से निकलना है तो एक बार सूर्य चालीसा का पाठ करके ही घर से निकलिएगा। तो ये था पंचांग। चलेंगे Rashifal पर, शुरुआत करेंगे मेष के साथ। मेष राशि, बहुत शुभ दिन दिख रहा है। जो कार्य अटक रहे थे आगे बढ़ेंगे, पर्सपेक्टिव चेंज होगा, माइंड में क्लैरिटी आएगी और एक शुभता दिख रही है आपके ओवरऑल अराउंड। अच्छा दिन है, आज के दिन का लाभ उठाइएगा। अपने ऊपर विश्वास बढ़ेगा, अपने आसपास के लोगों पर विश्वास बढ़ेगा, वहाँ से सहायता भी प्राप्त होगी। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अपने आप को सकारात्मक रखिएगा, नेगेटिव लोगों के पास आज मत जाइएगा। जहाँ तक करियर की बात है, बहुत अच्छा दिन है। फाइनेंस संबंधित कुछ कार्य है, लाभ होगा। बिजनेस में भी आज का दिन अच्छा है, लेकिन रिस्क नहीं लेना। लव लाइफ, पुरानी बातों को भूल कर आगे बढ़ना पड़ेगा अगर आप चाहते हैं कि आपके लव लाइफ में सकारात्मकता है। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, दिन तो ठीक है, लेकिन एक ही चीज़ कहूँगा कि छोटी-छोटी जो चीज़ें हो रही हैं, छोटी-छोटी जो गलतियाँ आपकी साइड से भी हो रही हैं या फिर आप जो आर्ग्यूमेंट की सिचुएशन क्रिएट कर लेते हैं, इनसे थोड़ा निकलने का प्रयास कीजिए। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, बहुत अच्छा दिन है, बैलेंस दिन है। सेहत के हिसाब से आपको वायु रोग, वात रोग बहुत तंग करेंगे, बॉडी में पेन रहेगा। सर्वाष्टक में सप्तम भाव अत्यंत बली है। अपने वैवाहिक जीवन पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सूर्य चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका सात, कलर है ब्लू, भाग्य प्रतिशत सत्तर प्रतिशत। टॉरस, वृषभ, जो चेंजेस आ रहे हैं जीवन में उनको एक्सेप्ट कीजिए, आगे बढ़िए, तभी कुछ लाभ हो पाएगा जब चेंजेस को एक्सेप्ट करेंगे। दिन आज का मिला जुला सा है, थोड़ा फ्रस्ट्रेशन रहेगा, कोई कानूनी संबंधित कार्य है वो आगे बढ़ेगा, लेकिन आ, कुछ भी ऐसा मत कीजिए जो थोड़ा इलीगल हो, जैसे चलान की बात हो, अगर ड्राइव करते हैं तो सिग्नल वाली बात हो, इन सब चीज़ों से थोड़ा बच के रहिएगा क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से आज थोड़ी परेशानी आपको हो सकती है। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, कर सकते हैं। अपने जीवन में शुभता बढ़ाने का प्रयास कीजिए और वह चीज़ें आज कीजिए जो आपको सकारात्मक फील कराती हैं। जहाँ तक करियर की बात है, अच्छा दिन है, बहुत अच्छा दिन है। बिजनेस, थोड़ा कंट्रोल लाना पड़ेगा आपको अपने बिजनेस पे, हर चीज़ पर फोकस करना पड़ेगा जो आप नहीं कर पा रहे। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, पार्टनर को समझने का प्रयास कीजिए, आज उसके लिए अच्छा दिन है। वैवाहिक जीवन, एक दूसरे को स्पेस दीजिएगा, ज़्यादा टाइम स्पेंड मत कीजिएगा, थोड़ा अलग रहिएगा आज। मैं ये नहीं कह रहा कि एकदम सेपरेट हो जाइए, लेकिन हाँ थोड़ा स्पेस दीजिए एक दूसरे को। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अपने डिटर्मिनेशन पर थोड़ा काम कीजिए। सेहत के हिसाब से गले के रोग बहुत तंग करेंगे, नसों के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका छठा भाव अत्यंत बली है, तो थोड़ा सा फ्रस्ट्रेशन आज ज़्यादा हो सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करते हुए ओम भास्कराय नमः मंत्र का जाप करना है। शुभ अंक है दो, कलर है ब्राउन, भाग्य प्रतिशत सत्तर प्रतिशत। जेमिनाई, मिथुन, दिन बहुत अच्छा है आज का। आज अचानक से भाग्य का साथ मिलेगा, कई चीज़ें आपके फेवर में जा सकती हैं। एक लाइफ में श्योरिटी आएगी, एक लाइफ में क्लैरिटी आएगी, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। बहुत अच्छा दिन है, लाभ उठाइएगा आज के दिन का। कुछ मेहनत कर रहे थे किसी चीज़ पर पर्टिकुलर, वहाँ से भी कुछ अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं। इन्वेस्टमेंट से बचिएगा। आपसे एक ही चीज़ कहूँगा कि अगर पास्ट में कुछ बुरा हुआ है, इसका मतलब ये नहीं आगे भी सब कुछ बुरा ही होगा। तो थोड़ा पॉजिटिवनेस लाइए अपने पूरे व्यक्तित्व में। जहाँ तक करियर की बात है, थोड़ा इमोशनल रहेंगे, इसके कारण थोड़ा नुकसान हो सकता है। बिजनेस बहुत अच्छा दिन है, थोड़ा एनालाइज कीजिएगा कि और कैसे बेटर हो सकता है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, दिन तो ठीक है, लेकिन अपनी वाणी पर बहुत कंट्रोल करना है। वैवाहिक जीवन थोड़ा प्रैक्टिकल हो जाइए, अनप्रैक्टिकलिटी ज़्यादा हो रही है। स्टूडेंट्स, रोमांस की तरफ ज़्यादा ध्यान रहेगा, इसके कारण पढ़ाई पर थोड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है। जहाँ तक सेहत की बात है, एसिडिटी, सर्वाष्टक, पंचम भाव अत्यंत बली है तो दिन अच्छा ही रहेगा। लक्ष्मी स्थान है, त्रिकोण स्थान है, ये अगर शुभ होता है, स्ट्रांग होता है तो दिन अच्छा ही जाता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करते हुए ओम भास्कराय नमः मंत्र का जाप करना है।
शुभ अंक है आपका वन, कलर है व्हाइट, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। चलते हैं कैंसर यानी कि कर्क की तरफ। थोड़ा अपने आप को बंधा हुआ महसूस करेंगे, मानसिक बंधन ज़्यादा दिख रहा है। आपको ये लग, लगेगा कि जो भी करना चाहते हैं वो नहीं कर पा रहे और ये एक फ्रस्ट्रेशन, इरिटेशन आपके जीवन में आज क्रिएट करेगा। दिन वैसे ठीक है, भाग्य का साथ मिलेगा, चीज़ें पूरी हो सकती हैं जो अपूर्ण रह रही थी और नए आइडियाज़ भी आएंगे, लेकिन वही मानसिक बंधन तंग करेगा। इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा। भौतिक जीवन में अच्छा कुछ प्राप्त हो सकता है। जहाँ तक करियर की बात है, एनालाइज कीजिएगा कि कहाँ पे और बेटर कर सकते हैं, चेंज लाना है तो उसके लिए क्या अनिवार्य है। बिजनेस के हिसाब से बहुत अच्छा दिन है, फैशन से जुड़ा कोई बिजनेस है, लाभ होगा। लव लाइफ, जल्दबाजी नहीं करनी, चीज़ों को धैर्यपूर्वक आगे बढ़ाना है। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, थोड़ा अपनी वाणी पर कंट्रोल कीजिएगा। हर बार सच बोलना भी अच्छा नहीं होता, थोड़ा सा वाणी को अपने आप, जिसको कहते हैं शुगर कोट, वो कर सकते हैं आज। स्टूडेंट्स, पुरानी चीज़ों पर मत जाइएगा, नकारात्मक प्रभाव होगा। जहाँ तक सेहत की बात है, लोअर बैक में दर्द रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका चौथा भाव अत्यंत बली है। थोड़ा इमोशनली लो फील करेंगे आज। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सूर्य चालीसा का दो बार पाठ करके सूर्य देवता को जल अर्पण करना है। शुभ अंक है आपका पाँच, कलर है आपका ब्राउन, भाग्य प्रतिशत सत्तर प्रतिशत। लियो सिंह, मिला जुला सा दिन है, आगे बढ़ना है आपको, पुरानी चीज़ों पर फोकस नहीं करना। आज कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा, अपने आप से कनेक्शन थोड़ा बढ़ाइए। लोगों से इतना घिर गए हैं, लोगों से इतना इन्फ्लुएंस हो गए हैं, कहीं ना कहीं आपकी क्या नीड्स हैं वो भूलते जा रहे हैं। आज क्रिएटिव रहेंगे, अपनी इनसिक्योरिटीज़ पर काबू पाने का दिन है आज। इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा। आपसे यही कहूँगा कि दिन बुरा नहीं है, दिन अच्छा है, बस कोई अचानक से कोई बड़ा निर्णय नहीं लेना, वो थोड़ा रिस्की हो सकता है। जहाँ तक करियर की बात है, बहुत अच्छा दिन है। अगर आप किसी एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट पे हैं तो दिन अच्छा जाएगा। बिजनेस के हिसाब से भी आज का दिन अच्छा ही है। अगर एजुकेशन संबंधित या हेल्थ केयर संबंधित कुछ कार्य है, लाभ होगा। लव लाइफ, पैसों की बातचीत ज़्यादा मत कीजिएगा, मटेरियलिस्टिक चीज़ों से आज दूर रहिएगा, उसकी बातों से दूर रहिएगा। वैवाहिक जीवन थोड़ा आगे बढ़ने का समय है, स्टेगनेशन आ गया है, थोड़ा सा आगे बढ़िए। अगर बोरिंगनेस सी आ गई है तो चेंज करिए। स्टूडेंट्स, बहुत ही ज़्यादा शुभ दिन है आज का। जहाँ तक सेहत की बात है, आपको पेट के रोग तंग कर सकते हैं। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका तीसरा भाव अत्यंत बली है, तो दिन ठीक है, यात्रा के भी योग आपके बन सकते हैं। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करते हुए ओम आदित्याय नमः मंत्र का जाप करना है। शुभ अंक है आपका पाँच, कलर है आपका व्हाइट, भाग्य प्रतिशत सत्तर प्रतिशत। कन्या वर्गो, बहुत अच्छा दिन है, शुभ दिन है। आज वह चीज़ कर पाएंगे जो अपूर्ण रह रही थी, यानी कि अपने कार्य पूरे कर पाएंगे। अपने ऊपर विश्वास बढ़ेगा, साहस बढ़ेगा, क्लैरिटी आएगी। बहुत अच्छा दिन है, बस आर्ग्यूमेंट्स मत कीजिएगा, वो एक नकारात्मक चीज़ हो सकती है जो पूरे दिन को वेस्ट कर देगी। इन्वेस्टमेंट से आपको कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, लाभ हो सकता है। आपसे एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा अपनी नीड्स को समझने का प्रयास कीजिए। आपको क्या चाहिए जीवन में, दूसरों को आपसे क्या चाहिए ये नहीं, दूसरों की आपसे क्या एक्सपेक्टेशन है ये नहीं, आपको अपने आप से क्या चाहिए ये समझना पड़ेगा। जहाँ तक करियर की बात है, दिन ठीक ठाक है, अच्छा है। थोड़ा इंस्पिरेशन ढूंढिए अपने करियर में और अच्छा रहेगा। बिजनेस, बच्चों से संबंधित कुछ कार्य है आपका, बिजनेस है आपका, लाभ होगा। लव लाइफ, थोड़ा सेंसिटिविटी ज़्यादा रहेगी दोनों साइड से, कुछ भी ऐसी बात मत कीजिएगा जो आर्ग्यूमेंट में बदल सकती है। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, बहुत अच्छा दिन है। स्टूडेंट्स, थोड़ा अपने कमिटमेंट पर काम कीजिए, क्या कर सकते हैं, कितना चीज़ों को आगे बढ़ा सकते हैं, ये सोचकर कार्य को स्टार्ट किया कीजिए। सेहत के हिसाब से स्लीप डिसऑर्डर, सर्वाष्टक के हिसाब से आपका दूसरा स्थान अत्यंत बली है, तो धन के हिसाब से दिन अच्छा ही दिख रहा है। आपके लिए उपाय यह है कि आप सूर्य चालीसा का तीन बार पाठ करके सूर्य देवता को जल अर्पण करना है। शुभ अंक है तीन, कलर है आपका ग्रीन, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। तुला, बहुत अच्छा दिन है, बहुत शुभ दिन है, आज जीवन को एंजॉय कर पाएंगे। बस जजमेंटल कमेंट्स मत किसी के पास कीजिएगा, वो नकारात्मक चीज़ हो सकती है। ऊर्जा अच्छी है, गवर्नमेंट सेक्टर में है तो और अच्छा दिन रहेगा। पूरा दिन काफ़ी शुभ दिख रहा है आपके लिए। इन्वेस्टमेंट छोटी मोटी कर सकते हैं, बड़ा अमाउंट नहीं। अपने बारे में, अपने आसपास के लोगों के बारे में अंडरस्टैंडिंग भी बढ़ेगी। बहुत अच्छा दिन है। करियर, पुरानी चीज़ों पर मत जाइएगा और पुरानी गलतियां मत दोहराइएगा, क्योंकि एक दो बार तो गलतियां एक्सेप्ट हो जाती हैं, बार बार एक गलती करेंगे कार्य क्षेत्र में तो उसका नुकसान हो सकता है। जहाँ तक बिजनेस की बात है, बहुत अच्छा दिन है, कुछ नई शुरुआत करने के लिए भी दिन अच्छा है। लव लाइफ अच्छा दिन है, बहुत सकारात्मक दिन है, बस इंटेंसिटी पर, अपनी ऊर्जा पर थोड़ा कंट्रोल कीजिएगा। अगर आपके पार्टनर की इंटेंसिटी मैच नहीं होती तो अपने ऊपर संयम लगाना पड़ेगा। वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा दिन है, एक दूसरे को समझने का प्रयास करेंगे आज तो बहुत अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, सेहत का ध्यान दीजिए, ओवरऑल अपनी सेहत का ध्यान दीजिए, उसको नकार रहे हैं, उसको इग्नोर कर रहे हैं। जहाँ तक सेहत की ओवरऑल बात है, आपको हृदय संबंधित कोई प्रॉब्लम है तो ध्यान देना पड़ेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका प्रथम स्थान ही अत्यंत बली है, तो ये अच्छा है, दिन बता ही रहा है कि बहुत शुभ दिन है। आपके लिए उपाय है कि आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करते हुए ओम सूर्याय नमः मंत्र का जाप करना है। शुभ अंक है आपका सात, कलर है ब्लैक, भाग्य प्रतिशत अस्सी प्रतिशत। चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक की तरफ। आपके आसपास कुछ डिसऑनेस्ट लोग हैं जो केवल आपसे फायदे के लिए आपसे जुड़े हुए हैं। इन लोगों को समझिए, इनसे दूर रहिए। जीवन में अगर आगे बढ़ना है तो थोड़ा इस समय रिस्क लेना पड़ेगा। कभी कभी जब हम रुक जाते हैं तो थोड़ा रिस्क लेना ही पड़ता है अगर आगे बढ़ना होता है तो। वैसा ही आपके लिए कुछ दिख रहा है, सोच विचार कीजिएगा इस चीज़ पर। आने वाले दिन में कुछ सकारात्मक हो सकता है और उसके बारे में भी आपको कुछ आज ज्ञात हो जाएगा। अगर किसी से कुछ बहस हुई थी रिसेंटली तो उनको माफ़ करके सॉर्ट आउट करके आगे बढ़िए। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कुछ कार्य जो अपूर्ण रह रहे थे अचानक से पूरे हो सकते हैं। इच्छा भी आज आपकी कोई पूरी हो सकती है। जहाँ तक करियर की बात है, दिन तो ठीक है, लेकिन ओवरवर्क मत कीजिए। अगर आप बहुत ही ज़्यादा काम कर रहे हैं अपने कार्य क्षेत्र में, उसका परिणाम कुछ नहीं मिल रहा, तो आगे चलकर आपको ही नुकसान होगा। तो जितना आपकी सैलरी है उस हिसाब से ही काम कीजिए, जितनी आपकी पोस्ट है उसके हिसाब से ही काम कीजिए। बिजनेस, फूड इंडस्ट्री से जुड़ा कार्य है, लाभ होगा। लव लाइफ, शक मत कीजिए, ओवर थिंकिंग मत कीजिएगा। वैवाहिक जीवन, अगर आपको दिख रहा है कि कोई प्रॉब्लम है तो उसको सॉर्ट आउट कर लीजिए, आगे मत बढ़ने दीजिए। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, रोमांटिक चीज़ों की तरफ ज़्यादा ध्यान रहेगा, इसके कारण नकारात्मकता नकारात्मकता नहीं आएगी लेकिन ध्यान भटक जाएगा। सेहत के हिसाब से खाने पीने पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, वरना प्रॉब्लम होगी। सर्वाष्टक, बारहवां स्थान अत्यंत बली है, सेहत आज अचानक से बिगड़ सकती है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करते हुए ओम नमः शिवाय का जाप करना है। शुभ अंक है पाँच, कलर है आपका ब्लू, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। धनु सेजिटेरियस, अपनी सोच को थोड़ा सकारात्मक करना पड़ेगा। ग्लानि की भावना ऐसा लग रहा है बहुत चल रही है, गिल्ट फीलिंग चल रही है, इससे निकलने का प्रयास कीजिए। दिन वैसे ठीक है, बल्कि अच्छा ही दिन है। भौतिक जीवन में तो बहुत अच्छा दिन है। मानसिक तौर पर परेशानी ज़्यादा रहेगी, कोई अच्छी न्यूज़ आ सकती है और अचानक से कहीं से लाभ भी प्राप्त हो सकता है। इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। अपने रुके हुए कार्यों को आज पूरा करने का प्रयास करेंगे तो उसमें सफलता प्राप्त होगी। जहाँ तक करियर की बात है, यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम दिख रही है। एक अजीब सा डर, एक अजीब सा अनिश्चितता का भाव आपके व्यक्तित्व में रहेगा। बिजनेस, वाणी पर बहुत कंट्रोल कीजिएगा, कुछ भी अपशब्द का प्रयोग नहीं करना, स्पेशली अगर आप अपने क्लाइंट से सीधा डीलिंग करते हैं तो। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, जल्दबाजी नहीं करनी। वैवाहिक जीवन आज का बहुत अच्छा दिख रहा है। स्टूडेंट्स अगर पढ़ रहे हैं और कोई पर्टिकुलर रिजल्ट आपको नहीं प्राप्त हो रहा तो उसका अल्टरनेटिव भी ढूंढने का प्रयास कीजिए। जहाँ तक सेहत की बात है, खाने पीने पर बहुत ध्यान देना पड़ेगा, उसके कारण प्रॉब्लम्स दिख रही हैं। सर्वाष्टक आपके लिए आपका लाभ स्थान अत्यंत बली है, तो ये बता रहा है दिन आपका अच्छा ही जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करते हुए ओम भास्कराय नमः मंत्र का जाप करना है। शुभ अंक है आपका आ सात, कलर है आपका ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। कैप्रिकॉन मकर, दिन बुरा नहीं है, बस थोड़े प्रैक्टिकल हो जाइए। आप थोड़े से पिछले कुछ दिनों से अनप्रैक्टिकल हो रहे हैं, अपनी चीज़ों में इमोशंस का ज़्यादा उपयोग कर रहे हैं, जो कि कहीं ना कहीं आपके नेचर के विरुद्ध है। आगे बढ़ने का प्रयास कीजिए। जो कार्य नहीं बन रहे या पूर्ण रह रहे हैं उनको पूरा करने की कोशिश कीजिए, और जो लोग आपको थोड़ा दुख देते हैं, नकारात्मक फील करवाते हैं, उनसे आज दूर रहिएगा। दिन जैसे मैंने कहा बुरा नहीं है, लेकिन अपने ऊपर फोकस करना है, अपनी नीड्स को पूरी करनी है। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। रात का समय अच्छा नहीं जाएगा, वहाँ पे नकारात्मकता अचानक से घेर सकती है आपके मन को, कंट्रोल कीजिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, अगर बड़ी पोजीशन पे काम करते हैं तो थोड़ा अथॉरिटी दिखानी पड़ेगी। ऐसा लग रहा है कि कुछ लोग आपको फॉर ग्रांटेड ले रहे हैं। बिजनेस, इमेच्योर निर्णय कोई ले सकते हैं, इसलिए बड़ा निर्णय लेने से दूर रहिएगा। लव लाइफ बहुत अच्छी है आज की, रोमांटिक दिन रहेगा। वैवाहिक जीवन, शब्दों का बहुत चयन ध्यानपूर्वक करना है। आज कोई ऐसी बात मत कीजिएगा या कोई बड़ी बात तो कीजिएगा मत। मैं तो यही कहूँगा जितना कम बोलेंगे उतना अच्छा रहेगा। स्टूडेंट्स, आप इमोशनली आज थोड़ा लो फील करेंगे। दिन ठीक है लेकिन इमोशनली कभी कभी होता है सबके साथ, अच्छा फील नहीं करता व्यक्ति, वैसा ही आपके साथ होगा। सेहत के हिसाब से स्लीप डिसऑर्डर, सर्वाष्टक के हिसाब से आपका दसवां स्थान अत्यंत बली है, तो दिन ठीक है, मिला जुला सा जाएगा, बिजी काफ़ी रहेगा। जैसा मैंने कहा प्रैक्टिकलिटी पे ध्यान दीजिएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सूर्य चालीसा का दो बार पाठ करके सूर्य देवता को जल अर्पण करना है। शुभ अंक है आपका टू, कलर है आपका ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। कुंभ, बहुत अच्छा दिन है, बहुत शुभ दिन है। जो कार्य बहुत लंबे समय से नहीं बन रहे थे आज वो पूरे हो सकते हैं। दिन में सकारात्मकता रहेगी, वह कर पाएंगे जो करना चाहते हैं। अधिकतम कार्यों में आज आपको सफलता मिलेगी, तो दिन बहुत अच्छा है, लाभ उठाइएगा। बहुत सकारात्मक ऊर्जा रहेगी और एक अट्रैक्शन रहेगा आपके पूरे व्यक्तित्व में। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। आपसे यही कहूँगा कि आज वो चीज़ कीजिएगा जो आपको इमोशनली अच्छा फील कराती है, अपने आप को पैम्पर कीजिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, दिन ठीक है, बस कम्युनिकेशन पे ध्यान देना है। कुछ भी अपशब्दों का उपयोग मत कीजिएगा। बिजनेस बहुत अच्छा दिन है, जो कार्य अटक रहे थे आज पूरे हो सकते हैं। लव लाइफ, यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि समझ नहीं पाएंगे एक दूसरे को। वैवाहिक जीवन, जो चेंजेस आ रहे हैं उनको एक्सेप्ट कीजिए, आगे बढ़िए। आप में भी चेंजेस आ रहे हैं, आपके लाइफ पार्टनर में भी आ रहे हैं, आते ही हैं, हर व्यक्ति में आते हैं, तो उनको एक्सेप्ट कर कर आगे बढ़िए। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, दिन ठीक है लेकिन आगे बढ़ने की चेष्टा बहुत ज़्यादा हो रही है, तो इस पर थोड़ा कंट्रोल कीजिए क्योंकि जल्दबाजी में कुछ गलत कर सकते हैं। जहाँ तक सेहत की बात है, चेस्ट संबंधित रोग तंग कर सकते हैं। सर्वाष्टक में आपका भाग्य स्थान अत्यंत बली है, तो ये अच्छा है, भाग्य का साथ मिलेगा तो दिन तो जैसा मैंने कहा अच्छा ही जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करते हुए ओम भास्कराय नमः मंत्र का जाप करना है। शुभ अंक आपका सात, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत अस्सी प्रतिशत। मीन, मिला जुला सा दिन है, बहुत ज़्यादा शुभ तो नहीं कहूँगा, थोड़ी नकारात्मकता दिख रही है। मन बहुत विचलित रहेगा, मन बहुत भ्रमित रहेगा, तो कोई बड़ा निर्णय नहीं लेना आपको। इसके साथ ही अपने ऊपर विश्वास बढ़ाना है। आपको कोशिश करनी है कि जो भी कार्य करें आज नहीं आने वाले दिनों में भी, उसमें विश्वास झलके और अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस पे आपको काम करना है। कुछ अचानक से भौतिक जीवन में या धन की प्राप्ति हो सकती है, लेकिन मानसिक रूप से बहुत परेशानी रहेगी। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, नहीं करनी। और किसी पे ज़्यादा भरोसा मत कीजिए क्योंकि वहाँ से धोखा मिल सकता है। जहाँ तक करियर की बात है, शॉर्टकट्स मत लीजिएगा, उसका नुकसान हो सकता है। बिजनेस, बहुत अच्छा दिन है आज का। बिजनेस में दिन अच्छा है, लेकिन रिस्क नहीं लेना, आज कुछ अलग नहीं करना। लव लाइफ, यहाँ पे भी दिन ठीक ठाक ही दिख रहा है, एक दूसरे को समझ पाएंगे, लेकिन हाँ जैसा मैंने कहा कंट्रोल रखना आपको हर चीज़ पर आज, तो उसका एक प्रभाव आपको अपनी लव लाइफ पे भी दिखाना है। कुछ ऐसी चीज़ें मत बोलिएगा जो गैर ज़रूरी हों। वैवाहिक जीवन के लिए अच्छा दिन नहीं है। अगर शक ज़्यादा कर रहे हैं तो वो शक और बढ़ेगा, व्यर्थ की चिंताएं बहुत बढ़ेंगी। स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स के लिए अच्छा दिन है आज का। जहाँ तक सेहत की बात है, हृदय संबंधित कोई रोग है बहुत ध्यान दीजिएगा। सर्वाष्टक, आपका अष्टम भाव अत्यंत बली है, तो ये बता रहा है कि दिन अनिश्चितता लेके आएगा, मन बहुत उदास, उदास नहीं लेकिन व्याकुल रहेगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करते हुए ओम नमः शिवाय का जाप करना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है पिंक, भाग्य प्रतिशत पैंसठ प्रतिशत। तो ये था 11 दिसंबर का Rashifal. चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए। ओम।